अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं ज़ीशान अली, आप लोगों का Chemistry टीचर। बेटा कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है खैरियत से होंगे, अच्छी हेल्थ में होंगे और अपनी स्टडीज़ पर भी प्रॉपर कंसंट्रेशन दे रहे होंगे। मैं डियर स्टूडेंट्स, आज हमने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करना है और वो है Modern Periodic Table. आप लोगों ने इस लेक्चर के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अपनी नोटबुक पर नोट डाउन जरूर करने हैं। तो चलें आज का टॉपिक डिस्कस करते हैं। My dear students, Modern Periodic Table 1913 में मोजले साइंटिस्ट ने बनाया था। इसमें एलिमेंट्स की क्लासिफिकेशन हुई थी on the basis of atomic number rather than atomic mass. Modern periodic law, the properties of elements are the periodic function of their atomic numbers. Modern periodic table में एलिमेंट्स की दो तरह की रोज होती हैं, एक लेफ्ट टू राइट यानी हॉरिजॉन्टल रोज जिनको कहा जाता है पीरियड्स, और दूसरी टॉप से बॉटम यानी वर्टिकल रोज जिनको कहा जाता है ग्रुप्स। Modern Table में टोटल 7 पीरियड्स हैं यानी 7 हॉरिजॉन्टल रोज हैं और टोटल 18 ग्रुप्स हैं यानी टोटल 18 वर्टिकल कॉलम्स हैं। Modern Periodic Table में एलिमेंट्स को 4 मेजर ब्लॉक्स में डिवाइड किया गया है, S, P, D and F. हम वन बाय वन अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे पीरियड्स को, ग्रुप्स को और ब्लॉक्स को। My dear students, Modern Periodic Table जो आप देख रहे हो इस वक्त, my dear students, total 7 periods हैं एलिमेंट्स के इन द Modern Table. पहला पीरियड शॉर्टेस्ट पीरियड है जिसमें सिर्फ हाइड्रोजन और हीलियम प्रेजेंट है। दूसरे और तीसरे पीरियड्स में आठ आठ एलिमेंट्स हैं, इनको हम नॉर्मल पीरियड्स बोलते हैं। चौथे और पांचवें पीरियड में अठारह अठारह एलिमेंट्स हैं। छठे पीरियड में टोटल 32, 32 एलिमेंट्स हैं और ये लॉन्गेस्ट पीरियड कंसिडर होता है Modern Table का। और सेवंथ पीरियड स्टिल इनकम्प्लीट है। My dear students, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपने याद रखना है about ए पीरियड, एक पीरियड में प्रेजेंट तमाम एलिमेंट्स के पास नंबर ऑफ शेल्स कांस्टेंट होते हैं, सेम होते हैं। मैं यूं कहूंगा कि पहले पीरियड में जितने भी एलिमेंट्स हैं तमाम के पास एक एक शेल है। दूसरे पीरियड में जितने भी एलिमेंट्स हैं यानी आठ, इन आठ एलिमेंट्स के पास दो शेल्स हैं, के एंड एल। तीसरे पीरियड में तमाम एलिमेंट्स के पास टोटल तीन शेल्स हैं, K, L and M. It's mean चौथे पीरियड में तमाम एलिमेंट्स के पास चार शेल हैं। पांचवें पीरियड में तमाम एलिमेंट्स के पास पांच शेल्स हैं। छठे पीरियड में तमाम एलिमेंट्स के पास छह शेल्स हैं और सातवें पीरियड में तमाम एलिमेंट्स के पास सात शेल हैं। यानी जो पीरियड नंबर है एलिमेंट्स का उतने ही शेल्स मौजूद होते हैं एलिमेंट के पास। अब बात करते हैं ग्रुप्स की। ग्रुप्स कहते हैं वर्टिकल कॉलम्स जो टॉप से बॉटम है। टोटल 18 ग्रुप्स हैं Modern Table में। मेरे स्टूडेंट्स, जिस तरह भी मैं बात कर रहा था कि एक पीरियड का स्पेसिफिक करेक्टर क्या है कि उसमें प्रेजेंट तमाम एलिमेंट्स के पास नंबर ऑफ शेल्स सेम होते हैं, बिल्कुल वैसे ही एक ग्रुप में प्रेजेंट तमाम एलिमेंट्स की valence shell electronic configuration same होती है। चलें इसको भी अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। पहला ग्रुप जिसको हम कहते हैं alkali metals, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, तमाम की valence shell electronic configuration N S one है, यानी एस सब शेल में एक इलेक्ट्रॉन है। हम बात करें दूसरे ग्रुप की जिनमें प्रेजेंट एलिमेंट्स को हम कहते हैं अल्कलाइन अर्थ मेटल्स, यानी beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, radium, तमाम की valence shell electronic configuration same है और वो है एन एस टू, यानी एस सब शेल में दो इलेक्ट्रॉन हैं इनके वैलेंस शेल में। और ऐसा ही बिहेवियर हम ऑब्जर्व करते हैं रिमेनिंग ग्रुप्स में भी। तो हम यूं कहेंगे कि एक ग्रुप में प्रेजेंट तमाम एलिमेंट्स की valence shell electronic configuration same होती है और इसीलिए जनरली एक ग्रुप में प्रेजेंट एलिमेंट्स की केमिकल प्रॉपर्टीज सेम होती हैं। My dear students, group 1 और ग्रुप 2 एलिमेंट्स को हम प्लेस करते हैं एस ब्लॉक में, क्योंकि एस सब शेल प्रोग्रेसिवली फिल हो रहा है from first group to the second group.
हम बात करें अब थर्ड ग्रुप से लेकर ट्वेल्फ्थ ग्रुप तक, तो ये डी ब्लॉक है my dear students, क्योंकि यहां डी सबशेल प्रोग्रेसिवली फिल होता है। अब हम बात करते हैं ग्रुप 13 से ग्रुप 18 तक, इनको हम कहते हैं पी ब्लॉक एलिमेंट्स, क्योंकि यहां पी सबशेल प्रोग्रेसिवली फिल होता है from P one to P six. My dear students, periodic table की मेन बॉडी के नीचे एलिमेंट्स की दो रॉज होती हैं, जिनको हम कहते हैं लेंथेनाइड्स एंड एक्टिनाइड्स, और कलेक्टिवली इनको कहा जाता है एफ ब्लॉक एलिमेंट्स या rare earth elements. My dear students, lanthanide series में 14 एलिमेंट्स हैं, in the same way actinide series में भी 14 एलिमेंट्स हैं। तो हम यूं कहेंगे कि टोटल 28 एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं इन द एफ ब्लॉक, यानी रेयर अर्थ एलिमेंट्स। एस और पी ब्लॉक को कलेक्टिवली नॉर्मल एलिमेंट्स, टिपिकल एलिमेंट्स या रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स कहा जाता है। In the same way D block और एफ ब्लॉक को ट्रांजिशन एलिमेंट्स बोलते हैं। My dear students, इनको ट्रांजिशन क्यों कहा जाता है? इसलिए कि इनकी प्रॉपर्टीज इन बिटवीन हैं metals of S block and non metals of P block. D block को आउटर ट्रांजिशन एलिमेंट्स कहते हैं, जबकि एफ ब्लॉक को इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स कहते हैं। My dear students, हम लोगों ने जनरली अंडरस्टैंड करने की कोशिश की Modern Periodic Table को, जिसमें एलिमेंट्स की दो तरह की रोज, एक लेफ्ट टू राइट जिनको हमने पीरियड कहा, दूसरे टॉप से बॉटम जिनको हमने ग्रुप्स कहा। टोटल 7 पीरियड्स हैं और टोटल 18 ग्रुप्स हैं। My dear students, कुछ इंपॉर्टेंट ग्रुप्स, कुछ इंपॉर्टेंट फैमिलीज के नेम्स भी आपने अपनी नोटबुक पर नोट डाउन करने हैं। जैसे ग्रुप फर्स्ट को मैंने कहा अल्कली मेटल्स, क्योंकि जब ग्रुप फर्स्ट एलिमेंट्स को हम वाटर में पुट करते हैं तो स्ट्रॉन्ग अल्कलाइन सॉल्यूशन बनता है। ग्रुप सेकंड को मैंने कहा अल्कलाइन अर्थ मेटल्स, क्योंकि इनको वाटर के साथ ट्रीट किया जाए तो भी फॉर्मेशन होती है अल्कलाइन सॉल्यूशन की, और ये अर्थ क्रस्ट में वाइडली डिस्ट्रीब्यूट है।
In the same way group 17 elements को हम कहते हैं हेलोजेंस, सॉल्ट मेकिंग एलिमेंट्स, जिनमें शामिल है fluorine, chlorine, bromine, iodine and astatine. In the same way group 18 elements को हम कहते हैं नोबल गैसेस, क्योंकि इनका वैलेंस शेल कंप्लीट होता है, इसलिए ये हाईली केमिकली इनर्ट होती हैं। My dear students, noble gases helium, neon, argon, krypton, xenon and radon. My dear students, अभी हम बात कर रहे थे लेंथेनाइड प्लस एक्टिनाइड्स, यानी एफ ब्लॉक की, रेयर अर्थ एलिमेंट्स की। Lanthanide series after lanthanum start होती है, इसलिए इसे लेंथेनाइड्स कहते हैं। Actinide series after actinium start होती है, इसलिए इसे एक्टिनाइड सीरीज कहते हैं। माय डियर स्टूडेंट्स, अभी हम बात कर रहे थे कि फोर मेजर ब्लॉक्स हैं Modern Periodic Table में, और वो फोर मेजर ब्लॉक्स हैं S block, P block, D block and F block. वो एलिमेंट्स जिनका एस सबशेल प्रोग्रेसिवली फिल हो रहा है, उन एलिमेंट्स को प्लेस किया जाता है एस ब्लॉक में, और वो एलिमेंट्स जिनका पी सबशेल प्रोग्रेसिवली फिल हो रहा है, इनको प्लेस किया जाता है पी ब्लॉक में, और वो एलिमेंट्स जिनका डी सबशेल प्रोग्रेसिवली फिल हो रहा है, उनको प्लेस किया जाता है डी ब्लॉक में, और वो एलिमेंट्स जिनका एफ सबशेल प्रोग्रेसिवली फिल होता है, उनको हम रखते हैं एफ ब्लॉक में। एस ब्लॉक के तमाम एलिमेंट्स एक्सेप्ट हाइड्रोजन और except radioactive elements true metals हैं, जबकि पी ब्लॉक के मेजॉरिटी एलिमेंट्स नॉन मेटल्स हैं, और डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स हैवी मेटल कंसिडर होते हैं। लेकिन यहां हम डिफाइन भी करेंगे कि किस एलिमेंट को हम मेटल कहते हैं, किस एलिमेंट को हम नॉन मेटल कहते हैं, या किस एलिमेंट को हम मेटेलॉइड कहते हैं। माय डियर स्टूडेंट्स, वो एलिमेंट जिसकी आयोनाइजेशन एनर्जी कम हो उसको हम मेटल कहते हैं। वो एलिमेंट जिसकी आयोनाइजेशन एनर्जी वेरी हाई हो उसको हम नॉन मेटल कहते हैं, और वो एलिमेंट जिसकी आयोनाइजेशन एनर्जी मेटल से ज्यादा हो, नॉन मेटल से कम हो, उसको हम मेटेलॉइड कहते हैं। Periodic Table में 80% एलिमेंट्स मेटल होते हैं, क्योंकि मेटल कहां प्रेजेंट है? एस ब्लॉक में, डी ब्लॉक में, एफ ब्लॉक में and the lower half of P block.
माय डियर स्टूडेंट्स, एलिमेंट्स की क्लासिफिकेशन हमने की मेटेलिक बेस पे, नॉन मेटेलिक बेस पे और मेटेलॉइड करेक्टर बेस पे। लेकिन एलिमेंट्स तीनों फिजिकल स्टेट्स में अवेलेबल है नेचर में, सॉलिड स्टेट में भी, लिक्विड स्टेट में भी और गैशियस स्टेट में भी। लेकिन यहाँ मैं एक बात रिपीट करूँगा माय डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने लेक्चर के स्टार्ट में कहा आपसे कि एक पीरियड में प्रेजेंट तमाम एलिमेंट्स के शेल्स कांस्टेंट होते हैं, यानी तीसरे पीरियड में जितने भी एलिमेंट्स हैं तमाम के पास तीन शेल्स हैं। इन द सेम वे एक ग्रुप में प्रेजेंट तमाम एलिमेंट्स की valence shell electronic configuration same होती है। और इसलिए मैंने कहा था कि एक ग्रुप में प्रेजेंट तमाम एलिमेंट्स की नियरली केमिकल प्रॉपर्टीज सेम होती हैं, क्योंकि केमिकल प्रॉपर्टीज डिपेंड करती हैं on the valence shell electronic configuration. My dear students, group first में शामिल हैं hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. मैं हाइड्रोजन और फ्रेंशियम को अल्कली मेटल्स नहीं कहूंगा, क्योंकि हाइड्रोजन कंट्रोवर्शियल एलिमेंट है, इसकी कुछ प्रॉपर्टीज मेटलॉइड और नॉन मेटल से भी मिलती हैं, और फ्रेंशियम रेडियो एक्टिव है, अनस्टेबल है। जब मैं नेचुरली अकरिंग अल्कली मेटल कहता हूं तो इससे मुराद है lithium, sodium, potassium, rubidium and caesium. इनको जब वाटर में पुट किया जाए तो स्ट्रॉन्ग अल्कलाइन सॉल्यूशन फॉर्मेशन होती है, यानी सोडियम को अब वाटर में पुट करो तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, साथ हाइड्रोजन गैस इवॉल्व आउट होगी। हाइड्रोजन पहला एलिमेंट है Modern Periodic Table का, इसकी कॉन्फ़िगरेशन है वन एस वन, वैलेंस कॉन्फ़िगरेशन। मैं बात करूं लिथियम की तो इसकी वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है टू एस वन। मैं बात करूं सोडियम की तो इसकी वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है थ्री एस वन। मैं बात करूं पोटासियम की तो इसकी वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है फोर एस वन। मैं बात करूं रुबिडियम की तो इसकी वैलेंस शेल कॉन्फ़िगरेशन है फाइव एस वन। मैं बात करूं सीजियम की तो इसकी वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है सिक्स एस वन। तो हम यूं कहेंगे एक ग्रुप में प्रेजेंट तमाम एलिमेंट्स की वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सेम होती है, मीन वैलेंस सब शेल में प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन नंबर्स सेम है, वैलेंस सब शेल भी सेम है और वैलेंस सब शेल में प्रेजेंट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी सेम है।
हम बात करें ग्रुप सेकंड की, तो इसमें तमाम एलिमेंट्स के एस सब शेल में दो इलेक्ट्रॉन हैं। वैलेंस शेल नंबर डिपेंड करता है पीरियड नंबर पे, और वैलेंस सब शेल और उसमें प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन डिपेंड करते हैं एलिमेंट के ग्रुप नंबर पे। My dear students, मुझे उम्मीद है कि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप लोगों ने नोट डाउन जरूर किए होंगे अपनी नोटबुक पे, जिस वजह से आपका Modern Periodic Table अच्छे तरीके से प्रिपेयर हो जाएगा। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस करेंगे। हम बात करेंगे एटॉमिक साइज की, आयोनाइजेशन एनर्जी की, इलेक्ट्रॉन अफिनिटी की, इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी की। लेकिन नेक्स्ट लेक्चर पे जाने से पहले मैं आपको एडवाइस करूंगा एज ए टीचर कि आप लोग जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं Modern Periodic Table के, इनको याद करोगे, अपनी नोटबुक पर नोट डाउन भी करोगे। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में आप लोगों से दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।